पाकिस्तान को एक और बड़ा जटका देते हुए भारत ने कश्मीर मुद्दे पर बात सीथ की उसकी पेश कर शुकरा दी है हाली पाकिस्तान ने भारत को कश्मीर मुद्दे पर बिसेश वारता का प्रस्ताव दिया था भारत में इसका अधिकारिक जवाब सौप दिया है सूत्रों ने बताया कि पाकिस्तान ने भारतिय उचायुख ने इसलामबाद में पाक के विदेश सचीर से मुलाकात की है उन्होंने उन्हें पेसकश पर भारत का जवाब स्वापा है जिसमें प्रस्ताफ को ठुकरा दिया गया है बतादे की पाकिस्तान के विदेश सचीर एजास सौधुरी ने सोंबार को इस्लामबाद इन्हारत से हाई कमिश्नर गौतम बंबेवाला को गुलाकर विदेश सचीर स. जैसंकर के लिए एक चुठी दी इस चुठी में जैशंकर को इसलामबाद आकर जमु कश्मीर के मुद्धे फर बात करने को ने आता दिया गया पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से लोग सभा में 5 सीटे और विधान सभा में 24 सीटे होनी चाहिए ये कहना है भीजे पिसांसद निशिकांद दूबे का निशिकांद दूबे वे सांसद है जिन्होंने दो बार प्राइविट मेंबर बिल जाकर लोग सभा में पाक अधिकृत कश्मीर के लोगों के लिए 5 सीटे रखने की मांगी थी लेकिन उस वक्त उनके बिल को रुजेक्ट कर दिया गया था पीयोके को लेकर मोधी सरकार के बदले रवईये और प्रधान मंत्री के हालिया बयान के बाद अब दुबारा से ये मांग उठी है बिजेपी सांसद निशिकांद दूबे ने कहा कि सरकार इस पर विचार करेगी उन्होंने कहा मोधी जी इस मुद्दे को लेकर गंगीर है और प्राइविट मेंबर बिल लाने की ज़रूरत ने की पड़ेगी सांसद का ये भी कहना है कि भारत जल्दी ही मुझफराबाद मेव की किरंगा जंडा फेराएगी केंड्रे मंतरी जनरल वीके सिंख की पतनी को जान से मामनी की धंकी मिली है यही नहीं फोन करने वाले शक्स ने उन्हें ब्लाक मेल करने की कुछिस की है मामले में शिकायत के बाद गुदवार को दिल्ली के तुगलगा बाद रोट पॉलिस टेशन में केस दर्ज कर लिया गया है मिली जानकारी के मताविक एक शक्स केंद्रे मंत्री की पतनी से दो करो रुपाई कीमां कर रहा था यही नहीं उसने उन्हें ये भी धंकी दी कि यदि वो ऐसा नहीं करती है तो उसे उसकी कीमत अपनी जान देकर चुकानी होगी आरोपी मंत्री की पतनी को नीजी बातों की रिकॉर्डिंग सारवजनिक करने की धंकी देकार उन्हें ब्लैक मिल कर रहा है तुगलक रोड ठाना पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दी है मामला हाई प्रोफाइल होने के कारण इलाके के आला पुलिस अभिकारी इस और कुछ भी बोनने को तयानी ही है जमाद दावा प्रमुक हाफिस साईद ने एक बार फिर भारत के खिलाव जहर उगला है करते हुए साईद ने दावा किया कश्मीरियों ने विभाजन से पहले घोशना ठीखी की वे पाकिस्तान के साथ रहना चाते हैं लेकिन विभाजन के बाद भारत ने जवरन जमुकश्मीर में सेना भेग दी इस पर काईद आजम मुहमद अली जिन्ना ने कमांडर इंचीफ को सैनिक भेज का जवाब देने का आदेश दिया था लेकिन उन्होंने आदेश मानने से इंकार कर दिया भारत ने पूर्व उत्तर में सुखोई 30 MKI लड़ाकों विमानों पूफिया ड्रॉन और मिसाइलों की तैनाती के साथ साथ पूर्वे लदाख में टैंक, रेजिमेंट्स और चैनिकों की संथा में बढ़ोतरी की है अपने पूरी रणनीती के तहट भारतिय वायुसेना शुकरवार को और उनाचल प्रदेश के पस्टिम सियांग जुले में पासी घाट एडवांस लैंडिंग ग्राउंड को सक्रियो करेगी यहां से लड़ाकों विमान और हेलिकॉप्टर संचौलत के जाएंगे गेंजर ग्रेराजे मंतरी किरेंड रजीजू और पूरवीर वायुकुमान के चीफ एयर मार्सिल सी हरी कुमार पसी घाट एडवांस लैंडिंग ग्राउंड का उठवाटन करेंगे जारकन विधान सभा के विशे सत्रों में वुदवार को सर्वसमीती से ज्यस्टी बिल पारित हो गया जारकन देश कार दीसरा राज्ये है जहां ज्यस्टी बिल पारित हो गया इससे पहले असम वबिहार विधान सभा में ज्यस्टी बिल पारित किया है जार्खन के संसदिय कारे मंत्री सरैयू राय ने सदन के पतल पर जीस्टी बिल पेस किया और इसे व्यापक विक्तिय सुभार वाली पहल बताया उन्होंने कहा कि इससे खनिज पर टैक्स नहीं लगेगा वही मुक्यमंत्री रगुवर गास ने बिल पर चच्चा में भाग लेते वे कहा कि जीस्टी बिल से भर्षचच्वार पर लगाम लगेगा और अपने देश में एक टैक्स कानून चलेगा मुलायम को मुक्तार परसंद है लेकिन मुक्यमंत्री अखिलेश रगुवर अब भी राजी नहीं है मुक्तार का ये मामला मुलायम परिवार में मुच का सवाल बन गया है नेदा जी के इसारे को आदेश बताकर दो दिन से यूपी की राजमीती को अपने आसपास भिमाने वाले शिफपाल यादफ के लिए अच्छी खवर नहीं है मुलायम ने भले ही मुक्तार को लाने के लिए शिफपाल को हरी जंडी दे दी है लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि अखिलेश यादफ किसी खीमत पर राजमी आए अखिलेश को अपनी च्छवी की चिंता है क्योंकि बाकु बली की बदनामी को साथ लेकर वो चलना नहीं चाहते महराश्ट्र के राज्यपाल सीविद्यसागर राउ ने माला बार हिल्स खेत और राजभावन परिसर ने अंग्रेजों के समय का 150 नीचा लंबे एक बंकर का पता लगाया है जो कई दर्शकों से बंद पड़ा था राजभावन के एक अधिकारी ने बताया कि मुख्यमंत्री देविद्यन फर्नविस ने कल देर साम बंकर का जायजा लिया राह अपनी पतनी विनोधा के साथ बंकर देखने गए इसके बाद राजपाल ने इसे संडिसित करने के लिए विजिन सेत्रों के विशेशगेओं से मश्विरा करने का अपना इरादा जाहिर किया राजपाल ने बंकर को तब खोने का निदेश दिया था जब तीन महीने पहले पुराने लोगों ने उन्हे राजपाल के अंदर एक सुरंग मौजूद होने के बारे में बताया था अधिकारी में एक बयान में कहा कि 12 अगस्त को राजभवन में लोग निर्मान विभाग के करमचारियों ने बंकर के प्रवेश को बंद करने वाली एक अस्थाई दिवार खोल दिन एक घुमिगत सुरंग की वज़ाए कई आकार के तेरा कमरोवाली एक पूरी बैरिक का पता चला है जैपूर की हिंगोनिया गोशाला में गायों के दलदल में फसकर और भूख से मनने की आज तक की खबर पर हंगामा अभी शांत भी नहीं हुआ की गायों की मौत को लेकर एक और बड़ा खुलासा हुआ है इस गोशाला में बड़ी संथा में गाय पॉलिफिन, पिल, ब्लेड, बैटरी, इंजेक्शन और सिक्के खाकर भी मर रही है लोग गायों को लावारिस छोड़ देते हैं जहां तहां वो फॉलिफिन के साथ ये सब भी खा लेती है जिसकी वज़ा से दम तोड़ रही है हिंगोनिया गोशाला में गायों के अपरेशन ने पेट से दर्जनों खिले ब्लेड सिक्के, मोबाइल बैटरी, पत्थर, जंजीरे चेंग, कोल ड्रेंग्स की बोतल के धकन और इंजेक्शन जैसी चीजे निकलती है इन चीजों के पेट में होने की वज़ा से गाय बिमार पड़ जाती है और मर जाती है इन सबसे ज़्यादा खतनाग पॉलिफिन है एक तरफ सरकार, एंजीयो और जुनता मिलकर गंगा सफाई और गंगा के काया कल्प का काम करेंगे दूसरी और जल संसाधन और गंगा कूल जीवन मंत्री उमा भारती दो साल तक हर सपता 2 या 3 दिन गो मुख से गंगा सागर के बीच गंगा किनारे पर जात्रा करेंगे भारती का कहना है कि इस तरहा कदम दरकदम नापते हुए वो गंगा और गंगा पूत्रों की मुश्किले आसानी से समझ पाएंगी तब स्थाई उपाय करना ज्याद संभव होगा ताकि 2018 में गंगा को फिर से स्वच, निर्मल और अविरुल करने का लक्षे पा सके यानि इसके लिए एक्ट भी बनेगा तो वो जनता की इच्छा के मुताबिक खास कर गंगा किनारे रहने वाले लोगों की इच्छा के मुताबिक क्योंकि वो गंगा को सबसे ज्यादा सबसे डहते समझते हैं और समेधन शील्द भी है इस न्यूस बुलिटन में फिल हाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मैं तो टीवी से नमस्कार